Hello my dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम UPSSSC JE का पार्ट सेकंड डिस्कस करने वाले हैं 2015 के क्वेश्चन का। यहाँ पर भी 30 क्वेश्चन हमारे रहेंगे। आप कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर लिख सकते हैं कि आपने आउट ऑफ, अ, 30 में कितना स्कोर किया है। और ये ध्यान दें कि जो आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं एच पी जे ई वालों के, तो कई क्वेश्चन जो है वो UPSSSC JE से आ रहे हैं, तो इन सीरीज़ को आपका देखना जो है बहुत ही ज़रूरी है, तो, अ, ज़रूर देखिए इन सीरीज़ को। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या है, due to end of circulation of shape, end of circulation of shape या फिर design of property is known as, उसको हम क्या बोलते हैं, अनसर्कुलेशन या फिर डिस्ट्रेस वैल्यू या फिर सल्वेज वैल्यू या फिर scrap value. Very important question है ये, UPSSC JE में क्वेश्चन पूछा गया था। अ, तो end of circulation of shape और डिज़ाइन ऑफ प्रॉपर्टी उसको हम बोलते हैं अनसर्कुलेशन। एंड ऑफ सर्कुलेशन, यहाँ से आप क्वेश्चन को इस फाइंड आउट कर सकते हैं कि एंड ऑफ सर्कुलेशन, जो सर्कुलेशन है वो एंड हो चुका है तो उसको हम अनसर्कुलेशन बोलेंगे। ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in building construction for one time surcharge और electricity and water is added for the cost of dash total cost of the building. Building. तो इलेक्ट्रिफिकेशन का जो चार्ज होता है, सरचार्ज जो होता है फॉर इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर का, वो हम कितना लेते हैं टोटल कॉस्ट जो होती है बिल्डिंग की, उसमें 12%, 10%, 8% या फिर 5%। तो हम 8% हम लेते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों क्वेश्चन सेक्शन में क्वेश्चन जो है लिखा हुआ है। अ, जो हिंदी वाले हैं वो हिंदी में क्वेश्चन को देख सकते हैं, यहाँ पर ऐसा नहीं कि इंग्लिश में ही क्वेश्चन प्रोवाइडेड है। अ, अगला जो क्वेश्चन है वो भी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए आंसर भी मैंने आपको प्रोवाइड किया हो कि ज-, ठेकेदार के लिए जो कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट होता है वो 10% हम लेते हैं एस्टिमेटेड कॉस्ट में। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या है, in masonry work while doing rate analysis water surcharges taken as. Water charge आप कितना परसेंट लेते हैं, 1.5% आप लेते हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। इसकी जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगी, अ, वीडियो के नीचे लिंक दी, उस लिंक पर जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उस वहाँ पर जाकर क्वेश्चन भी लगा सकते हैं। मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन हैं यहाँ पर। As applied to staff reading correction for curvature and refraction are respectively. तो कि-, क्या होती है कर्वेचर एंड रिफ्रैक्शन जो होती है, करेक्शन जो होती है कर्वेचर के लिए वो, अ, नेगेटिव होती है एंड, अ, रिफ्रैक्शन के लिए पॉजिटिव होती है। दोनों पॉइंट्स को आप याद रखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है suitable contour interval for map with scale, हमारे पास ये स्केल दिया गया है दस हज़ार, एक बटा दस हज़ार का स्केल दिया, तो सूटेबल कंटूर इंटरवल जो होता है वो दो मीटर का होता है। लीस्ट काउंट की बात हो रही है यहाँ पे, लीस्ट काउंट जो होता है प्रिज्मेटिक कंपास के लिए वो कितना होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वेइंग कंपास के भी आपसे पूछा जाएगा कि सर्वेइंग कंपास का लीस्ट काउंट कितना होता है। प्रिज्मेटिक की बात करें तो वो थर्टी मिनट का होता है एंड सर्वे कंपास की अगर हम बात करें तो वो पंद्रह मिनट का होता है। अगला जो क्वेश्चन है, minimum angle between axis of weir and canal bed regulator is. Angle की बात हो रही है यहाँ पे, बिटवीन किसके बीच में है, axis of weir and canal head regulator के बीच में, तो वो एंगल होता है 90 डिग्री का। यहाँ पर आंसर भी लिखा हुआ है, अगर आप सिंपली आकर आपको ऐसे ही पढ़ना है तो आप वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, आप बुक से भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ तो आपके दिमाग में थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ तो जा रहा है कि क्या क्या यहाँ पे हो रहा है, तो ये आपको सुनना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आंसर मैं आपको विजिबल रख रहा हूँ तो आप क्वेश्चन को सुने ही ना, खुद ही पढ़ रहे हैं, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, एक canal constructed normal to contour lines of area is called. Canal जो है उसको हम कंस्ट्रक्ट बना रहे हैं नॉर्मल, किसके नॉर्मल, कंटूर लाइन्स का जो एरिया है उसके नॉर्मल हम बना रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं side slope canal. Side slope canal हम बोल-, बोलते हैं जिस कैनाल को हम, अ, कंटूर लाइंस ऑफ एरिया के नॉर्मल बनाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है, हाइड्रोसाइंस या फिर hydrology circle is denoted by equation. कौन सी इक्वेशन से हाइड्रोसाइंस या फिर हाइड्रोलॉजी का जो सर्कल होता है उसको हम डिनोट करते हैं, तो उसको हम डिनोट करते हैं precipitation is equal to E plus R. Option number A हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगले, अ, क्वेश्चन देखिए, वो भी सारे ही क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूड है, ऐसे, अ, इंपॉर्टेंट है तो सारे क्वेश्चन इजी क्वेश्चन है। वैसे height of tsunami wave depends upon, जो ऊंचाई होती है सुनामी जो तरंगे होती है वो किस पर निर्भर करती है या फिर डिपेंड करती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो वो लोकल टोपोग्राफी पर डिपेंड करती है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, tower bolt is made. Tower bolt जो होते हैं वो बनाए जाते हैं, किसके बनाए जाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये टावर बोल्ट के बारे में।
सो टावर बोल्ट जो होते हैं वो बनाए जाते हैं किसके? स्विंग ब्रिजेस के। स्विंग ब्रिजेस के टावर बोल्ट जो होते हैं वो बनाए जाते हैं। जो हिंदी वाले यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर भी दे सकते हैं, हिंदी में लिखा हुआ है। ये वाला क्वेश्चन जो है एच पी जे में हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया था। Penetration test bitumen is used for determining its. Penetration test आप करते हैं बिचुमन के ऊपर, तो वो किसको डिटरमाइन करने के लिए करते हैं? तो वो ग्रेड, ऑप्शन नंबर यही वहाँ पर आंसर दिया हुआ था। तो देखिए यूपीएससी जेई से ये क्वेश्चन पूछा गया था एचपीजेई में। तो यूपीएससी ऐसा नहीं है कि अदर स्टेट में ये क्वेश्चन पूछा गया तो आपको पढ़ना ज़रूरी नहीं है, तो ये आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, साइड स्लोप जो होता है ब्लेज रोड के लिए, गाँव की रोड जो होती है उसके लिए साइड स्लोप की बात, स्लोप की बात हो रही है, should be usually less than, तो उसके लिए साइड स्लोप हम वन इन फोर रखते हैं। एंड माउंटेनियस की बात आती है तो माउंटेनियस की बात आती है तो वन इन ट्वेंटी से अधिक नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, thickness of dormer laid layer in bitumen road is. Dormer laid, dormer की जो थिकनेस कितनी होती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो डोमर की जो लेयर होती है वो दो से तीन सेंटीमीटर की होती है। अब यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन वेरी इजी क्वेश्चन है, यहाँ पे दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। One degree curve is equal to, किसके इक्वल होता है वन डिग्री कर्व, कर्व जो होता है। तो अगर आपसे ट्वेंटी मीटर चेन के लिए पूछ लिया जाए, ट्वेंटी मीटर की चेन है, थर्टी मीटर की चेन, ये ट्वेंटी मीटर के लिए है एंड ये थर्टी मीटर की चेन के लिए है। तो हमारा आंसर तो यही होता है यूपीएससी के अकॉर्डिंग, क्योंकि ऑप्शन में ये प्रोवाइडेड नहीं था। तो ये दोनों आपको याद रखना है कि ट्वेंटी मीटर के लिए कितना होता है one degree curve and, uh, thirty metre chain के लिए कितना होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला जो क्वेश्चन है वो भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। The group of forces, group of force, एक फोर्स का ग्रुप है हुज उसका रिजल्टेंट जो है वो जीरो है, रिजल्ट जो है उसका जीरो है, उसको हम क्या बोलते हैं? इक्विलिब्रियम फोर्स बोलते हैं, कोप्लेनर फोर्स बोलते हैं, कोलिनियर फोर्सेस बोलते हैं, फिर कॉन्करेंट फोर्सेस बोलते हैं। तो इक्विलिब्रियम फोर्स हम उसको बोलते हैं जिसका रिजल्ट जो है सेम ही होता है, सॉरी जीरो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Two equal and opposite direction force, दो equal and opposite direction force F है acting and then value resulting force will be, तो वैल्यू रिजल्टिंग फोर्स जो होगी वो जीरो होगी।
मॉइस्चर कंटेंट की बात हो रही है तो मॉइस्चर कंटेंट जो होता है वेल सीजनल टिम्बर का वो 10 से 12% होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आगे पीछे हो जाए, वो नहीं चलेगा, इतना तो कम से कम होना ही चाहिए। अगला क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। एज पर हमारे इस I S code के अकॉर्डिंग इनिशियल सेटिंग टाइम जो होती है ऑर्डिनरी सीमेंट की वो क्या होती है? इनिशियल सेटिंग टाइम जो होता है वो 30 मिनट्स का होता है, 10 घंटे का जो होता है वो फाइनल सेटिंग टाइम होता है। अब इजी क्वेश्चन है तो ऐसा नहीं है कि आपको छोड़ देने हैं क्योंकि एग्जाम में नहीं पूछे जाएँगे, एग्जाम में वही पूछे जाते हैं लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सेंस बना के वो पूछते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, when the plastic limit of soil is greater than, plastic limit जो है ग्रेटर देन है द लिक्विड लिमिट, प्लास्टिक लिमिट जो है सॉइल की वो ज़्यादा है लिक्विड लिमिट से, then plasticity index is reported as, तो प्लास्टिसिटी इंडेक्स को हम जीरो रिपोर्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। क्वेश्चन के बारे में मिनिमम डेप्थ जो होती है फाउंडेशन इन क्लेई सॉइल के लिए, मिनिमम डेप्थ, यहाँ पे मैक्सिमम की बात नहीं हो रही है, मिनिमम डेप्थ जो होती है फाउंडेशन की क्लेई सॉइल है उस केसेस में तो वो 500 एम एम होती है। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं, 500 या फिर 0.5 मीटर। ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। उसके बाद पुट्टी, ये देखिए कॉमन क्वेश्चन है, कई बार एच पी जे में पूछा जा चुका है। तो पुट्टी किसकी बनी हुई होती है? Powder chalk and raw linseed oil की बनी हुई होती है। चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। ये जितने भी UPSSSC JE में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे ही मैं एक सीरीज चलाई हुई है एच पी जे की 2000 क्वेश्चन की सीरीज की वन, वन लाइनर के क्वेश्चन है, तो वहाँ से सारे ही क्वेश्चन वहाँ से उठाए गए हैं। तो स्लोप, अ, स्लोप और रूफ है यहाँ पे, जिसका स्लोप किसी चारों तरफ होता है, तो चारों तरफ का मीनिंग है 1 2 3 4, या फिर ट्रिक देखिए यहाँ पे, ट्रिक मैंने आपको बता दी है, उसको हम हिच, हिप रूफ बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। Slump test is finding out the workability. Slump test क्या फाइंड आउट करता है? वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट की फाइंड आउट करता है। In concrete the maximum size of aggregate should not exceed, तो उस केसेस में जो एग्रीगेट का साइज है वो कौन सी वैल्यू से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, वो 38 एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये पॉइंट्स आप याद रखिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करते हैं हम, तो माइल्ड स्टील की टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है वो बयालीस सौ से लेकर चौवंजा सौ के जी सेंटीमीटर होती है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Weight of one bag of cement, ये भी इजी क्वेश्चन है, एच पी जे में पूछा गया था। 50 के जी का वेट होता है। हिमाचल में कौन सा सीमेंट यूज करते हैं, एच पी जे में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो पोर्टलैंड सीमेंट यूज करते हैं।
अगला देखिए, loss angle machine is use to test aggregate. Abrasion resistance को फाइंड आउट करता है लॉस एंगल मशीन जो होती है एग्रीगेट की, एब्रेशन रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करता है। अगला देखिए, इनसॉल्युबल रेजिडुअल जो होता है सीमेंट में वो कौन सी वैल्यू से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, तो वो लेस देन बारह सॉरी पंद्रह परसेंट से कम नहीं होने चाहिए, should be less, sorry should be less than, कम होने चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से अभी सब्सक्राइब कर लो। अगला देखिए, for checking the length of brick, brick की आपको लेंथ चेक करनी है तो हमारे I S code के अकॉर्डिंग आप कितनी ब्रिक्स जो है लेते हैं, दस, बीस, सौ, डेढ़ सौ, बीस ब्रिक्स आप लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस, 28 क्वेश्चन हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। और पूरी सीरीज को देखिए, हमारा ये 6 पार्ट है UPSSSC JE का, तो आपको यूपीएससी के जेई के इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिल रहे हैं। ऐसा नहीं कि यूपीएससी में इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ये हर एक स्टेट के बोर्ड में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि जो, अ, पंजाब वाले हैं उनका जेई का सिलेबस कुछ अलग होता है, हिमाचल वाले का अलग होता है, यूपी वाले का अलग होता है, सभी का सिलेबस सेम ही रहेगा। ब्रिक सभी के लिए कॉमन रहेगी, उसका साइज़ भी कॉमन रहेगा सभी के लिए। तो पढ़ना आपका ही फ़र्ज़ है, पढ़, पढ़ लीजिए जो भी मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आता हूँ। तो थैंक यू फ्रेंड ये वीडियो देखने के लिए।